हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, सीबीएसई के जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि कंपार्टमेंट एग्ज़ाम देना चाहते हैं, अभी तो फाइनली रिज़ल्ट नहीं आया है। आप लोग को पता है कि सीबीएसई का अभी रिज़ल्ट नहीं है, लेकिन बहुत सारे छात्र ऐसे होते हैं जिनको कि पहले से भी पता चल जाता है कि उनका कुछ ना कुछ जो है कंपार्टमेंट लगने वाला है, उसका एग्ज़ाम उनको देना ही पड़ेगा। तो उसके लिए आप लोगों को पहले से सारी प्रोसेस जो है वो करनी पड़ती है। एग्ज़ाम्स के लिए फॉर्म वगैरह भरना पड़ता है, डेट्स वगैरह जो है वो चेक करते रहना होता है, एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए, कितने सब्जेक्ट में आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, कब से ये एग्ज़ाम होगा, वो मैं पूरी डिटेल इस वीडियो में बताऊंगी। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। दोनों स्टूडेंट के लिए है, टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए है, तो आप लोग दोनों स्टूडेंट जो है वीडियो को अंत तक देखिएगा। सबसे पहले जो है आप लोग को वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, चाहे आप टेंथ के स्टूडेंट हो या फिर आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो। चैनल को जब तक आप सब्सक्राइब करके नहीं रखिएगा तो जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा, जैसे ही जो है फाइनली डेट आ जाएगा जो है कंपार्टमेंट के लिए फॉर्म भरने के लिए, तो आपको सबसे पहले सच्ची सटीक जानकारी मेरे चैनल के माध्यम से मिल जाएंगी। और उसके साथ साथ मैं एक एक चीज़ आपको बता दूँगी कि कैसे आपको form भरना है, कहाँ पे क्या करना है, कितने पैसे लगेंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। कोई और समस्या है तो नीचे कमेंट में आप लोग पूछ सकते हैं, अपनी अपनी समस्या बता सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोग को बता दें कि कब होता है कंपार्टमेंट एग्ज़ाम, ठीक है। तो देखिए, कंपार्टमेंट एग्ज़ाम आप लोग का जो सीबीएसई के स्टूडेंट है उन सभी का जो है एग्ज़ाम जब फाइनली ख़त्म हो जाता है उसके बाद रिज़ल्ट आता है। रिज़ल्ट आप लोग का जल्दी ही आने ही वाला है, आ, कुछ दिनों बाद ही रिज़ल्ट आप लोग का आ जाएगा, ठीक है। तो रिज़ल्ट आने के बाद जो है रिज़ल्ट भी आएगा आप लोग का, तो उसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे चैनल के माध्यम से। सबसे पहले मिलेगा जानकारी कब रिज़ल्ट आएगा, उसका डेट अभी फाइनल नहीं हुआ है, लेकिन कुछ दिनों बाद जो है आप लोग का रिज़ल्ट आने ही वाला है, ठीक है। ज़्यादा से एक से डेढ़ महीने के बीच में आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा, घोषित हो जाएगा। तो देखिए, रिजल्ट जो आप लोग का आएगा उसके बाद आप लोग का क्या होगा कि उसके बाद form भराता है, ठीक है। उसके बाद डेट निकलता है कंपार्टमेंट का, जिनका जिनका कंपार्टमेंट लगता है उन सभी के लिए form निकलता है। उस form को आपको भरना होता है। वो form आपको कहाँ से भरना है, ऑनलाइन भरना है, ठीक है, ऑफलाइन नहीं भरना होता है, ऑनलाइन ही भरना है। वो form कैसे भरना है, क्या भरना है, वो भी मैं बता दूँगी नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। तो ऑनलाइन form भरा जाएगा। form भरना भराने के बाद आप लोग का फाइनल डेट हो जाएगा कि इतने तारीख को आप form भर सकते हैं, ठीक है। और ये जो आ, ये जो सारी क्राइटेरिया होगी कंपार्टमेंट एग्ज़ाम कराने की, वो देखिए आपके स्कूल में ही आपके टीचर ही करवाएंगे, आप कुछ नहीं कर सकते, वही आपके जो है सारे प्रोसेस को वो करवाएंगे, ठीक है। परीक्षा वगैरह का जितना भी डिटेल्स वगैरह होता है वो आप लोग को कर देंगे, भर देंगे। उसके बाद देखिए क्या होगा कि आप लोग कितने सब्जेक्ट में दे सकते हैं। आप यदि टेंथ के स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो टेंथ के स्टूडेंट हैं तो आप लोग तो आप लोग जो है कि टेंथ वाले दो सब्जेक्ट की परीक्षा दे सकते हैं और ट्वेल्थ के यदि आप स्टूडेंट हैं और आप लोग का कंपार्टमेंट लग गया है तो आप सिर्फ और सिर्फ एक ही सब्जेक्ट का एग्ज़ाम जो है वो दे सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोग का कि कितने सब्जेक्ट की आप लोग परीक्षा दे सकते हैं। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछेंगे कि मैम मेरा दो सब्जेक्ट में, मैं ट्वेल्थ में हूँ, मेरा दो में जो है कंपार्टमेंट लग गया है, तीन में लग गया है, तो फिर कैसे देंगे, सिर्फ एक ही परीक्षा देंगे, फिर पास कैसे करेंगे। देखिए आप जो है तीन तीन बार जो है Compartment Exam दे सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट टाइम जो है दीजिएगा तो सिर्फ एक सब्जेक्ट का दीजिएगा, फिर उसके अगले साल जो है वो दू, दूसरे का जिसमें आपका कंपार्टमेंट लगा है उसमें अगले साल दीजिएगा। अगले साल मार्च में जो है परीक्षा होती है, मार्च अप्रैल में इसी टाइम पे होगी। उसके बाद फिर थर्ड टाइम फिर तीसरे साल में दीजिएगा, ऐसे ऐसे करके आपको पास करना पड़ेगा। लेकिन एक पहली बार में आपको एक ही बार और दूसरी बार में फिर एक ही बार, ऐसे ही एक एक ही सब्जेक्ट का आपको देना होगा, ठीक है। बट यदि आप टेंथ के स्टूडेंट हैं तो आप एक साथ दो का जो है दे सकते हैं। जैसे इस बार कंपार्टमेंट का जब form निकलेगा तो आप दो सब्जेक्ट का जो है एग्जाम दे सकते हैं एक साथ में, ठीक है। इस तरीके से होगा। और फीस देखिए, फीस जो है आप लोग का अगर टेंथ के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए अलग से फीस चार्ज लगेगा, ट्वेल्थ वाले के लिए अलग फीस चार्ज लगेगा, ठीक है। तो यदि आप टेंथ के स्टूडेंट हैं तो आप लोगों को जो है या फिर ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं तो देखिए तीन सौ से साढ़े चार सौ के बीच में आप लोगों को पेमेंट करना है, फीस जमा करना है, ठीक है। इसके बीच में ही लेता है। टेंथ वाले का हो सकता है थोड़ा सा कम ले, ट्वेल्थ वाले का थोड़ा सा ज़्यादा ले। ये देखिए ऑफिशियल जो है यही है, तीन सौ से चार चार सौ के बीच ही लगता है, लगना चाहिए। लेकिन हो सकता है कि आपके स्कूल वाले थोड़ा बहुत ज़्यादा कम जो है वो करते रहते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं, ठीक है। ये आप लोग का फीस हो गया। तो ये सारी जो है डिटेल्स आप लोगों ने जान ली। उसके बाद जो है कब होगा आप लोग का जो है एग्ज़ाम, आपको बता दें कि जो है आप लोग का पहले रिज़ल्ट आएगा सी बी एस ई का, ठीक है। तो ये देखिए जुलाई में आप लोग का रिज़ल्ट आ जाएगा, जुलाई सेकेंड वीक तक आप लोग का फाइनली रिज़ल्ट आ जाएगा। उसके बाद दो तीन महीने के बाद जो ये एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है, यानी कि जुलाई में रिज़ल्ट आएगा, अगस्त सितंबर और सितंबर लास्ट तक हो जाएगा आप लोग का एग्ज़ाम, ठीक है, या फिर अक्टूबर फर्स्ट वीक में आप लोग का एग्ज़ाम फाइनली हो जाएगा। तो आप लोग जो है वेट कर लीजिए एग्ज़ाम का। और यदि form वगैरह भरने के लिए जानना चाहते हैं कैसे भरना है, क्या करना है, तो वो मैं आप लोग को जो है दूसरे वीडियो में बता दूंगी, आप लोग उसको जो है चेक कर लीजिएगा, ठीक है। और उसके साथ साथ आप लोग को एक चीज़ और बताने वाली हूँ, क्राइटेरिया वगैरह एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए वो भी मैं आप लोग को बता दूं। देखिए यहाँ पे 2021 के स्टूडेंट के लिए डिटेल्स दी गई है, ठीक है। दो हज़ार, क्योंकि 2022 वाले स्टूडेंट का तो अभी एग्जाम्स का डेट नहीं आया है, 2021 वाले का देख करके आप लोग समझ सकते हैं कि कैसे क्या होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए सारी डिटेल्स वगैरह दी गई, डेट टाइम देखिए अगस्त में यहाँ पे दिया गया है। देखिए मैंने पहले भी बोला था कि जो है जून जुलाई में रिजल्ट आता है, उसके बाद एक दो महीने बाद Compartment Exam होता है, यानी कि वही अगस्त या फिर जो है सितंबर अक्टूबर तक एग्ज़ाम होगा। इस बार थोड़ा सा लेट रिजल्ट आ रहा है, इसलिए एग्ज़ाम भी थोड़ा सा लेट हो सकता है। देखिए पिछले दो हज़ार इक्कीस में स्टूडेंट का अगस्त में ही परीक्षाएँ ले ली गई थी, ठीक है। सब्जेक्ट कोड यहाँ पे दिया गया है, नेम ऑफ सब्जेक्ट दिया गया है, ठीक है, ये सारी चीज़ें दी गई हैं। और उसके साथ साथ और भी यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए एक डेट में सिर्फ एग्ज़ाम आपका नहीं होगा, सिर्फ फिक्स डेट नहीं रहेगा। अगस्त में हुआ है, सत्ताईस अगस्त को हुआ है, अगस्त के बाद सितंबर में भी एग्ज़ाम्स हुए हैं, देख लीजिए आप लोग। उसके साथ साथ यहाँ पे अगस्त सितंबर में हुआ है। क्लास ट्वेल्थ के लिए भी देख लीजिए यहाँ पे डेट शीट यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ के लिए भी है, अगस्त पच्चीस अगस्त, और उसके साथ साथ जो है अगस्त के साथ साथ सितंबर, ठीक है, दो महीने तक परीक्षा आप लोग की चलेगी, अगस्त और सितंबर, इस तरीके से ये पिछले साल हुई थी, ठीक है। और यहाँ पे क्राइटेरिया वगैरह देख लेते हैं, स्टूडेंट के लिए दिया गया है कि जितने भी रेगुलर कैंडिडेट्स हैं, यानी कि दो देखिए those regular candidates who will appear for the class twelfth board examination in February March 2022 through their school affiliated to the CBSE and declared compartment are eligible to apply only in one subject in which placed in compartment, ठीक है। यानी कि मैंने पहले ये चीज़ बता दी है आप लोगों की कि सिर्फ और सिर्फ एक ही सब्जेक्ट में ट्वेल्थ वाले के लिए है, टेंथ वाले के लिए भी मैं बता दूंगी। तो ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट ओनली वन सब्जेक्ट में जो है वो एग्जाम्स दे सकते हैं। एफिलिएटेड जो है आप लोगों का सीबीएसई बोर्ड होना चाहिए और ठीक है वो डिक्लेयर होना चाहिए सीबीएसई की तरफ से कि इनका कंपार्टमेंट है, ठीक है, आपका स्कूल वाले ही ये सारे प्रोसेस करेंगे। उसके बाद बताया गया कि those regular candidates who will appear for the class twelfth board examination in February March 2022 through their school affiliated six with six subject and placed in compartment in two subject shall appear in any one two subject और ठीक है, तो ये हो गया आप लोग का। उसके साथ सीबीएसई का जो है कंपार्टमेंट एप्लीकेशन form वगैरह के बारे में देखिए यहाँ डिटेल दिया गया है कि एप्लीकेशन form वगैरह कब आएगा। Student from class twelfth and tenth who will appear for the examination February March regular candidates who has been declare का। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे डिटेल्स जो है वो बता दी गई है। सीबीएसई के जितने स्टूडेंट हैं वो जो है एप्लीकेशन फ़ी वगैरह के बारे में भी यहाँ पे बताया गया है कितने लगेंगे। देखिए मैंने जो बताया वहीं पे बताया गया है कि नॉर्मल फ़ी जो है वो तीन सौ पर सब्जेक्ट है, ठीक है, स्कूल इन इंडिया का, और स्कूल आउटसाइड इंडिया के लिए दो सौ है। विथ लेट फ़ी आप लोग का जो है यहाँ पे दो हज़ार, लेट फ़ी आप लोग का दो हज़ार अलॉन्ग विथ लेट फ़ी, ठीक है। यहाँ पे दो हज़ार रुपये आप लोग को लेट फ़ी लग जाएगा, काफ़ी ज़्यादा लग जाता है, इसलिए लेट फ़ी बिल्कुल भी मत करिएगा, ठीक है। आप लोग तीन सौ में ही अगर हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेट से कभी भी मत भरिएगा, इतना ज़्यादा पैसा आपको लग जाएगा। पेमेंट मोड आप लोग का डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड से भी आप कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। एडमिट कार्ड वगैरह के बारे में यहाँ डिटेल दी है, दो हज़ार इक्कीस का डिटेल्स है, इसके हिसाब से आप लोग जो है आइडिया लगा सकते हैं। दो हज़ार बाईस का जैसे डिटेल आएगा मैं ज़रूर शेयर कर दूंगी, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलो इतना ही, thank you.